हेलो एवरीवन, कैसे हो? I hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं study with Abhishek. Indian Navy MR SSR के लिए अगर आप अप्लाई करने वाले हैं और आपका भी एक डाउट बन रहा है कि क्या हमें दोबारा से रजिस्ट्रेशन करनी होगी या जो प्रीवियस वैकेंसीज़ के टाइम पे जो डिटेल्स दी हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हमने अपलोड किए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, उसके थ्रू ही हम लॉगिन करके और अग्निवीर के लिए भी अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि जो इस बार वैकेंसी निकाली गई है उसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए है। वो डाउट मैं ऑफिशियल ईमेल के रिप्लाई के थ्रू आपका क्लियर करूंगा, फिर आपके मन में कोई भी डाउट नहीं रहेगी उसके रिगार्डिंग। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को, लेकिन उससे पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पे नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Indian Navy की हर एक अपडेट के साथ साथ बेस्ट तरीके से तैयारी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। और Telegram Channel, Telegram Group को ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे सारी अपडेट्स आपको मिलती रहेंगी, जाकर जल्दी से ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। स्टार्ट करते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए जो डेट बताई गई थी वो एक जुलाई बताई गई थी, लेकिन आपको मैं बता दूं आप कभी भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए कोई भी दिक्कत नहीं है, वहां से जा कर के आप ऑफिशियल वेबसाइट से और रजिस्टर कर सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर सकते हैं। और मैं तो बोलूँगा कि अभी रजिस्टर करके रख लोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। अब जो ऑफिशियल ईमेल का रिप्लाई आया है, रिप्लाई इन द सेंस की जो ऑफिशियली ईमेल करा है उन्होंने, कुछ अकाउंट्स को मिले हैं, आपको भी शायद आया होगा। तो मैं दिखा देता हूँ क्या है वो ईमेल। यहाँ जैसा कि आप देख सकते हो ये किसी एस्पिरेंट को आया है और ये लगभग लोगों को सेंड किया Indian Navy ने। देख रहे हो, join Indian Navy, join Indian Navy Agnipath scheme. अब यहाँ पे लिखा क्या गया है वो आप देखो, dear candidate, those registered for East, uh, uh, East while sailor double SSR and sailor MR entries, please be informed that these entries have been suspended. Government has uh, promulgated the Agnipath scheme wherein all sailors recruitment in the Indian Navy would be undertaken only as Agniveer SSR and Agniveer AMR. Kindly refer to the details of the Agnipath scheme in the press briefs and on www.joinindiannavy.gov.in. Thank you, join Indian Navy. जो लोग समझ गए बहुत अच्छी बात है, जो थोड़ी चीज़ें नहीं समझ पाए उनको क्लियर कर देता हूँ। Indian Navy का कहना ये है कि जो पहले की वैकेंसीज थी सेलर डबल एसएसआर की, सेलर एमआर की, उन एंट्रीज़ को सस्पेंड कर दिया गया है और गवर्नमेंट ने एक न्यू स्कीम लॉन्च की है जिसके तहत अब जितनी भी नेवी में सेलर के लिए भर्तियां होंगी वो अग्निवीर एसएसआर और अग्निवीर एमआर के थ्रू होंगी। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि पहले जो भी चीज़ें आपने अपलोड की थी, जो भी चीज़ें आपके द्वारा की गई थी, वो रिजेक्ट ही कर दी गई है, सस्पेंड ही कर दी गई है।
क्योंकि अगर वैकेंसीज ही सस्पेंड हो गई तो पहले की जो भी चीज़ें हुई है वो हटा दी गई हैं। और रजिस्ट्रेशन का मतलब क्या हुआ? रजिस्ट्रेशन मीन्स कि आप फिर से रजिस्टर कर लो, आप सारी डिटेल्स डाल लो, इसीलिए तो रजिस्ट्रेशन एक नए सिरे से तैयार किया गया। अदरवाइज़ ये भी लिखा जाता कि आपको अप्लाई करना है पंद्रह तारीख से। तो ये चीज़ अब अपने ध्यान में रख लो कि आपको फिर से रजिस्टर करना है और अपनी सारी डिटेल्स कंप्लीटली डालने के बाद और फिर तैयार रहना है। जब स्टार्ट हो जाएगी ऑनलाइन एप्लीकेशन तो आपको अप्लाई करना है। तो ये डिटेल थी जो कि मुझे शेयर करनी थी आपके साथ। होप आप लोग समझ गए होंगे। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। टेलीग्राम पर ज़रूर ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और फिलहाल इतना ही, मिलता हूँ एक और वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखो, अपनी फैमिली का ख्याल रखो। Thank you so much everyone, जय हिंद।